दोस्तों, kal ka ipl match sunrises hadarabad versus Mumbai indians के बीच में खेला गया। ये मैच ऐसा था जैसे लग रहा था कि विस्फोट हो रहा हो, धमाका हो रहा हो। इतने ज्यादा छक्के पड़े टूर्नामेंट में, 38 छक्के लग गए एक मैच में। और पहली पारी में जिस तरह से सनराइजर्स हैदराबाद बैटिंग कर रही थी, 277 रन बनाई, जवाब में एमआई ने 246 रन बनाया। इस मैच में कई सारे रिकॉर्ड रह गए। ऐसा लग रहा था ये मैच नहीं हो रहा, कोई गेम चल रहा हो, टक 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 छक्के ही छक्के लग रहे थे। एमआई ने टॉस जीतकर पहले क्षेत्र रक्षण करने का फैसला लिया। यह दिमाग लगाया हार्दिक पांड्या ने कि शाम को मैं मैच खेलने के लिए आऊंगा तो ओस ज्यादा पड़ जाएगा, ड्यू ज्यादा हो जाएगा तो बॉल हाथ से फिसलने लगेगी और चौके छक्के ज्यादा लगेंगे। हुआ इसका उल्टा, बल्कि पहले बल्लेबाजी के लिए सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से ओपनिंग करने के लिए आए मयंक अग्रवाल और ट्रेविस हेड। मयंक अग्रवाल तो कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन ट्रेविस हेड बंदे ने जिस तरह से कल ठुकाई की शुरुआत में 18 ही गेंद में अर्धशतक लगा दिया और सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाला वो पहला, पहला बल्लेबाज था। उसके बाद abhisek sharma जो कि वन डाउन पे आए थे, मयंक अग्रवाल आउट हो गए थे। उसके बाद उस बंदे ने वहां पर 16 ही गेंद में यहाँ पर अपना अर्धशतक ठोक दिया, एक रिकॉर्ड बना दिया जिस तरह से वो बंदा आया था। और abhisek sharma को मैन ऑफ द मैच भी दिया गया था। 3 विकेट गिरने के बाद मैक्रम और clasin ताबड़तोड़ बैटिंग की और 116 रन की पार्टनरशिप, 7 छक्के लगाए clasin ने और 7 छक्के में abhisek sharma भी लगाए थे। इस तरह से सनराइजर्स हैदराबाद ने 20 ओवर के मैच में 277 रन बना डाले। इसके पहले 263 रन बनाया था आरसीबी ने, जो कि 2013 में बनाया था, और उस समय थे राक्षस जिसको बोलते हैं क्रिस गेल, जिन्होंने 173 रन मार दिया था। लेकिन इस मैच में कोई शतक तो मार नहीं पाया। 62 रन ट्रेविस हेड ने बनाया था, abhisek sharma ने 63 रन बनाया था और मैक्रम नाबाद थे 42 रन और clasin नाबाद थे 80 रन। कोई शतक तो नहीं मार पाया था, लेकिन एक विशाल स्कोर ले जाकर पहाड़ से खड़ा कर दिया था। अब इसको लग रहा था भेदना मुमकिन नहीं, नामुमकिन है, लेकिन एमआई की तरफ से बल्लेबाजी करने के लिए उतरे rohit sharma और किसान किसान। ईशान किशन शुरुआत में ताबड़तोड़ बैटिंग करना शुरू किया, लग रहा था हाँ ठीक ठाक पोस्टमार्टम कर रहे हैं, लेकिन उनका विकेट गिर गया। उसके बाद rohit sharma का भी विकेट गिर गया। उसके बाद जब नमन धीर और तिलक वर्मा बैटिंग कर रहे थे, ऐसा लग रहा था 12 ओवर तक का मैच कि हाँ Mumbai indians अभी फाइट में है, लेकिन जैसे ही तिलक वर्मा का विकेट गिरता है उसके बाद आते हैं भैया हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या कुछ उखाड़ नहीं पाते हैं। फिर धीरे धीरे ऐसा लगता है कि 16-17 गेंद में बाउंड्री होने लगी। फिर मैच धीरे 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 srh के हाथों में चला गया। एमआई की तरफ से 64 रन तिलक वर्मा बनाए थे, जो कि एमआई की तरफ से सबसे ज्यादा रन बनाए थे। अच्छे छक्के बंदे ने लगाए। जब तक तिलक वर्मा थे ऐसा लग रहा था यहाँ एमआई आगे आगे चल रही है, लेकिन ऐसा खेल ऐसा मैच हुआ कि इतने ज्यादा रन बने। srh जब पहले बल्लेबाजी कर रही थी तो 18 चौके लगाए थे और 19 छक्के लगाए थे। और उसके बाद जब Mumbai indians बैटिंग करने के लिए आए तो 20 छक्के लगा डाले Mumbai indians ने, लेकिन चौके 12 ही लगाए। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ट्रेविस हेड का कैच छूट गया था इसलिए इतना रन बन गया, rohit sharma का भी तो कैच छूटा था। ये तो क्रिकेट है, क्रिकेट होता रहता है, किसी का कैच पकड़ा जाता है, किसी का कैच छोड़ा जाता है, लेकिन जीतता कौन है ये मायने रखता है। तो सनराइजर्स हैदराबाद जीती और जिस तरह से सनराइजर्स हैदराबाद टीम में आगे बढ़ रही है, एक समय ऐसा था कि जहां जब सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से डेविड वार्नर और जॉनी बेयरस्टो ओपनिंग करने के लिए आते थे, वही लगता था कि हाँ उनके मेन बैट्समैन है। उसके बाद कोई खास कुछ कर नहीं पाता था। मेन बॉलिंग के दम पे हमेशा सनराइजर्स हैदराबाद जीती थी। एक समय ऐसा रहता था कि 128 130 रन बनाकर सनराइजर्स हैदराबाद अपने बॉलरों के दम पे जीत जाती थी, लेकिन अब इस तरह से जिस तरह से clasin है, abhisek sharma है, ट्रेविस हेड है, जिस तरह से इनकी बैटिंग लाइन लेंथ मजबूत हुई है, ऐसा लग रहा है कि हाँ इस बार सनराइजर्स हैदराबाद के चांसेस हैं कि सीएसके के साथ हो सकता है फाइनल ये भी खेल सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से सीएसके के लिए प्लानिंग किया गया, जिस तरह से फाइनल का आयोजन चेन्नई में किया जा रहा है, उस हिसाब से लग रहा है कि फाइनल चेन्नई ही खेलेगी। लेकिन चेन्नई के साथ दूसरी टीम कौन खेल सकती है, हो सकता है आरसीबी खेले या सनराइजर्स हैदराबाद। मुझे सनराइजर्स हैदराबाद ज्यादा मजबूत दिख रही है क्योंकि उसके पास बैटिंग भी लाइन लेंथ मजबूत हो गई है, बॉलर भी इसके पास ठीक ठाक है। आरसीबी के पास बैटिंग लाइन लेंथ तो काफी अच्छी है, लेकिन बॉलिंग काफी ज्यादा कमजोर। और सीएसके की बॉलिंग इस समय बहुत ज्यादा खतरनाक होगी, जैसे बांग्लादेश का number one bowler Mustafizur Rahman bowling करने के लिए आता है, नंबर वन बॉलर है। उसके बाद श्रीलंका का नंबर वन बॉलर पथिराना यार करके फेंकता है, काफी खतरनाक मलिंगा की तरह, वो भी बॉलिंग कर रहा है। दीपक चाहर अच्छी बॉलिंग करते ही है, रविंद्र जडेजा है ही, और साई किशोर। जिस तरह से सभी टीम दिख रही है चेन्नई सुपर किंग, मुझे तो लग रहा है फाइनल चेन्नई सुपर किंग खेलेगी, लेकिन साथ में उसका कौन खेलेगा। आरसीबी की बॉलिंग मुझे कमजोर दिख रही है, मैं तो आरसीबी का फैन हूँ, लेकिन जिस तरह से उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद भी लड़ाई में है, लेकिन अभी देखना, अभी आठ ही मैच हुए हैं, अभी बहुत सारे मैच होना है। अभी Mumbai indians बैक कर सकती है, केकेआर भी बैक कर सकती है, उसके बाद जिस तरह से राजस्थान रॉयल्स भी बैक कर सकती है। बहुत सारी टीम है, क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, और कभी कभार ये होता है जो हम सब सोचते हैं उसके विपरीत हो जाता है। हो सकता है लखनऊ सुपर जायंट भी जीत सकती है, कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्रिकेट है अभी चल रहा है फिलहाल। लेकिन आज का जो मैच हुआ देखकर काफी मजा आ गया। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हार्दिक पांड्या को क्या हटाना चाहिए, कप्तान इसको नहीं हटाना चाहिए। मुझे अनमेच्योर लग रहा है कई जगह पर। आज के मैच में जो Mumbai indians आ रहा है, इसमें हार्दिक पांड्या का भी बहुत बड़ा योगदान है। जिस तरह पावर प्ले में बॉलिंग करने के लिए लेके चले आते हैं, हार्दिक पांड्या बैटिंग अच्छी कर लेते हैं और फिलहाल आज नहीं चल पाए वो अलग बात है, लेकिन ये जो पावर प्ले में ही ओवर कर फेंकने के लिए चले आते हैं, आप बीच के ऊपर फेंकने के लिए आए तो आप उतना पीटे भी ना। शुरुआत के ऊपर जो आपके अच्छे बॉलर हैं जैसे जसप्रीत बुमराह से आप पहला दूसरा ओवर फेंका सकते हैं। और जिस तरह से आप मफाफा की तोड़ाई हुई, सत्रह वर्षीय बालक है, पहला मैच खेल रहा था, छियासठ रन उसको ठोक ले, दया भी नहीं खाए कि यहाँ से सत्रह साल का बच्चा है, बहुत तोड़ाई हुई। उसके बाद हार्दिक पांड्या बॉलिंग करने के लिए आते हैं। हार्दिक पांड्या जो बॉलिंग करने के लिए आते हैं, इसके पहले बुमराह को लेके आना चाहिए। हार्दिक पांड्या चार ओवर में छियालीस रन देकर एक विकेट लिया था, लेकिन कुछ खास नहीं कर पाए थे। लेकिन मैच है, मैच हो रहा है, जिस तरह से काफी मजा आ गया, जिस तरह से high scoring match हुआ, इस तरह से अगर मैच होता है, इस तरह से बैटिंग पिच बनी रहती है तो काफी अच्छा लगता है। जिस तरह से आज के मैच के हीरो abhisek sharma है, कोई सोच नहीं सकता था मैच के पहले हाँ आज इस तरह से बंदा धमाका कर सकता है। क्लासन के ऊपर उम्मीदें थी, क्लासन मारते रहते हैं, और ट्रेविस हेड के ऊपर भी उम्मीदें रहती हैं, लेकिन abhisek sharma को कोई नहीं सोच सकता था कि हाँ ये आज का मैन ऑफ the match बनेगा। एमआई की तरफ से सबसे किफायती बॉलर बुमराह ही रहे थे, दस से कम इकोनॉमी था, लगभग चौंतीस रन दिए थे चार ओवर, विकेट इनको नहीं मिला था। क्लासन जिस तरह से बैटिंग कर रहे थे, चौंतीस गेंदों में अस्सी रन ठोक डाले, बहुत मारा, सात छक्का बंदे ने मारा था। पहले दस ओवर के बाद हाई स्कोर आईपीएल में सबसे ज्यादा srh का रहा एक सौ अड़तालीस रन दो विकेट के नुकसान पर। उसके पहले एक सौ इकतीस रन बनाया था चेन्नई सुपर किंग ने अबू धाबी में, लेकिन उसका रिकॉर्ड सनराइजर्स हैदराबाद ने कल तोड़ दिया। एक मैच में सबसे ज्यादा टोटल रन पांच सौ तेईस रन बने, एक रिकॉर्ड ये बना। अब तक किसी भी मैच में दोनों पारियों के लेकर इतने ज्यादा रन नहीं बने थे। एक मैच में सबसे ज्यादा सिक्स लगे, कल के मैच में अड़तीस छक्के लगे, जो कि एक रिकॉर्ड था दोनों पारियों को जोड़कर। टीम का सबसे बड़ा स्कोर srh दो सौ सत्तर रन, इसका रिकॉर्ड बना है एक। इस सीजन का सबसे तेजी से यहाँ पर पचासा जो अर्धशतक लगाया है दो हज़ार चौबीस का abhisek sharma रहे। अभी तक इस जो आईपीएल मैच हुआ आठ मैच में सबसे तेज अर्धशतक लगाया है abhisek sharma ने। टाटा आईपीएल के पहले दस ओवर में सबसे बड़ा स्कोर srh एक सौ अड़तालीस रन बनाए दो विकेट के नुकसान पर। इसके पहले किसी ने यह कारनामा नहीं कर दिया था। srh ने बीस ओवर के मैच में सबसे तेज दो सौ रन बनाए चौदह दशमलव चार ओवर में। ये भी एक रिकॉर्ड था कि चौदह दशमलव चार ओवर में ही दो सौ रन का आंकड़ा छू लिया था। अभी तक ये कारनामा किसी ने नहीं कर पाया। तो कल के मैच में बहुत सारे रिकॉर्ड बने। कल के मैच में abhisek sharma ने तिरसठ रन बनाए, मैक्रॉन ने बयालीस और क्लासन ने अस्सी रन बनाए। एमआई की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए छब्बीस रन rohit sharma बनाए। ईशान किशन तेरह गेंदों में चौंतीस रन बनाए, नमन धीर तीस रन, तिलक वर्मा चौसठ, हार्दिक पांड्या चौबीस रन बनाए बीस गेंदों में, हार का मेन कारण हार्दिक पांड्या ही थे हमें लग रहा है। टिम डेविड बाईस गेंदों में बयालीस रन बनाए, शुरू में काफी स्लो खेले थे, फिर बाद में तेजी खेलना शुरू कर दिए थे, लेकिन सेफर्ड को लास्ट में बुलाया गया, छह गेंदों में पंद्रह रन बनाए। हार्दिक पांड्या की जगह अगर सेफर्ड आ गए होते, जिस तरह से खेलते हैं इस समय अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, तो इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आए थे, कल मैच का रूप बदल सकते थे। लेकिन हार्दिक पांड्या के ऊपर उम्मीदें थी, कुछ कर नहीं पाए थे और मैच धीरे धीरे स्लो होता चला गया। एक समय ऐसा लगा था कि सोलह गेंदें हो चुकी हैं, कोई बाउंड्री नहीं लगी। अब बारह ओवर तक तो मैच हुआ था ना, Mumbai indians पूरा बराबर गेंद में थी, ऐसा लग रहा था हाँ मैच फंसा है। लास्ट के ओवर में ऐसा लग रहा था शायद हार्दिक पांड्या मार दे, अब मार दे, अब मार दे, अब मार दे, मारते मारते खुर्दी मर गए, विकेट गिर गया इनका, आउट होके चले गए। अब Mumbai indians इकतीस रन से इस मैच को हार गई। और आज का match Rajasthan Royals versus Delhi Capital के बीच में होने जा रहा है। देखना है कि ऋषभ पंत का धमाका चलता है या संजू सैमसन का। संजू सैमसन का तो धमाका चल गया है, लेकिन ऋषभ पंत का धमाका चलना बाकी है। जिस तरह से बंदा एक्सीडेंट के बाद वापसी किया है, ऋषभ मेरा, मेरा फेवरेट प्लेयरों में से एक है, तो आज मैं चाहता हूँ कि दिल्ली कैपिटल जीते। फिलहाल राजस्थान रॉयल्स एक जीत के साथ तो आगे भी टीम में बढ़ी ली है, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स को भी जीत हासिल करना बाकी। क्रिकेट से रिलेटेड अपडेट के लिए cric with Pankaj YouTube channel को सब्सक्राइब करें और मेरा इंस्टाग्राम है पंकज गाँव वाला, वहां पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। मेरा ब्लॉग चैनल है पंकज गाँव वाला, उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you so much. तब तक मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ। आज के मैच में काफी ज्यादा मजा आ गया भाई, high scoring match हुआ। इस तरह से अगर मैच होता है तो हाँ पैसा वसूल मैच होता है, जो भी दर्शक जाते हैं उनको एंटरटेनमेंट भी मिलता है और high scoring match भी होता है।